Hello friend, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों video बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। आज इस video में हम बात करने वाले हैं तीन ऐसी बातों के बारे में जो अगर आपके रिलेशनशिप में हो रही हैं तो आपको सतर्कता की ज़रूरत है। अगर आपके रिलेशनशिप में ये तीन बातें होने लगें तो सतर्क हो जाओ, आपको सतर्कता की ज़रूरत है। अगर आपने ये video समझ लिया, ये तीन चीज़ें समझ ली, तो शायद आप आने वाली प्रॉब्लम से बच सकते हो और शायद आप धोखा खाने से भी बच जाओगे। तो इसलिए ये video आपके लिए देखना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव video है, इसको आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए video में आगे बढ़ते हैं और एक एक करके पॉइंट को डिस्कस करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि अगर आपके रिलेशनशिप में या आपके गोल्स के बीच में ये चीज़ हो रही है तो आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। वो ये है कि हाई लेवल का Disturbance. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए हाई लेवल के Disturbance की बात कर रहे हैं, ना कि सिंपल Disturbance की बात कर रहे हैं हम। यहाँ पर हाई लेवल का Disturbance की बात की जा रही है। अगर आपके रिलेशनशिप में ये चीज़ हो रही है तो आपको सतर्क होने की ज़रूरत है। अगर आपके रिलेशनशिप में या आपके गोल्स के बीच में रिलेशनशिप की वजह से बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल का Disturbance, बहुत ही इंटेंसिव Disturbance क्रिएट हो रहा है, तो शायद यहाँ पर आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे रिलेशनशिप का कोई फ़ायदा नहीं जो आपके गोल्स के बीच में, आपके बिजनेस या आपकी लाइफ के बीच में बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल का इंटेंसिव Disturbance क्रिएट हो रहा है रिलेशनशिप की वजह से, तो यहाँ पर ऐसे रिलेशनशिप का कोई फ़ायदा नहीं, ऐसी लाइफ का कोई फ़ायदा नहीं जो रिलेशनशिप आपको सही से लाइफ जीने नहीं दे रहा है। तो ऐसे Disturbance से आपको सतर्क हो जाना है, बच के रहना है। तो देखिए ये तो हाई लेवल के Disturbance की बात हो रही है। देखिए लाइफ में छोटे मोटे Disturbance चलते रहते हैं आपके रिलेशनशिप में या आपके गोल्स के बीच में, बिजनेस में छोटा मोटा Disturbance आता है, वो लाजमी है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है लाइफ के ऊपर या आपके रिलेशनशिप में छोटे मोटे Disturbance से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर आपके रिलेशनशिप की वजह से आपकी लाइफ में आपके गोल्स के बीच में बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल का Disturbance क्रिएट हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिव Disturbance क्रिएट हो रहा है, तो आपको शायद सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। ऐसे रिलेशनशिप का कोई फ़ायदा नहीं और आप उसमें टिक भी नहीं पाएंगे और आप बहुत ही ज़्यादा बोरियत फील करने लगेंगे। तो ये बात आपको ज़रूर ध्यान में रखनी है अगर आपके रिलेशनशिप में ऐसा हो रहा है तो। मैं यहाँ पर आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसकी वजह से रिलेशनशिप खत्म कर दीजिए, आपको सतर्क, आपको अवेयर कर रहा हूँ कि ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पर आप अपने आप को संभालिए और अपने रिलेशनशिप को भी बचाइए, आप हाई लेवल के Disturbance से बचिए, मैं यहाँ पर ये बोल रहा हूँ। तो ये पहला पॉइंट हो गया, I hope आप इसको समझ गए होंगे। अब बात करते हैं दूसरे पॉइंट के बारे में। दूसरा पॉइंट भी बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपके रिलेशनशिप में ये चीज़ें हो रही हैं तो भी आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है। तो दूसरा पॉइंट है, यहाँ पर देखिए दो वर्ड्स हैं, इनको आपको ध्यान से समझना है। पहला है थिंग्स और दूसरा है यू। अगर आपके रिलेशनशिप में आप मान लीजिए एक रिलेशनशिप में हैं और आपका पार्टनर जो है वो सिर्फ और सिर्फ थिंग्स पर फोकस करता है, आपकी इस चीज़ पर फोकस करता है और आपके ऊपर फोकस नहीं करता है, यू के ऊपर फोकस नहीं करता है, तो देखिए, यहाँ पर आपको अवेयर हो जाने की ज़रूरत है, सतर्कता की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपका पार्टनर सिर्फ और सिर्फ थिंग्स के ऊपर, आपकी चीज़ों के ऊपर फोकस करता है और आपके ऊपर फोकस नहीं करता है, तो ऐसे रिलेशनशिप के होने का कोई फ़ायदा नहीं। ऐसा रिलेशनशिप अंततः टूट ही जाएगा और ऐसा रिलेशनशिप आप चला भी नहीं पाएंगे, अंततः एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएगा। अगर कोई इंसान आपका पार्टनर सिर्फ और सिर्फ आपकी थिंग्स, आपकी चीज़ों पर फोकस करता है और आपके ऊपर फोकस नहीं करता है, वो सिर्फ और सिर्फ ये चीज़ें देखता है कि आपके पास क्या है, आपके पास पैसा है, आप कैसे दिखते हो, आप क्या करते हो, आपके पास क्या-क्या चीज़ें हैं, सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ पर फोकस करता है और आपके ऊपर फोकस नहीं करता है आप क्या चीज़ हो, आप कैसे हो, आपके पास पैसा है या नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचता है और आपको नहीं, आपकी चीज़ों को देखता है। अगर ऐसा हो रहा है, ये चीज़ आप जज कीजिएगा, तो यहाँ पर देखिए आपको सतर्क हो जाने की ज़रूरत है, आपको अवेयर होने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे रिलेशनशिप के कोई मायने नहीं होते हैं। मैंने कई बार आपको बताया है, अगर आपका पार्टनर या कोई भी इंसान आपकी चीज़ों पर, आपकी संपत्ति के ऊपर, आपके पास क्या है, इन चीज़ पर ज़्यादा फोकस करता है, इन चीज़ों को देखता है और आप कैसे दिखते हो, आप क्या हो, आपके पास ये चीज़ें हैं या नहीं हैं, रही भी या नहीं भी रही आगे भविष्य में, तो भी वो इंसान आपको प्यार करेगा या नहीं करेगा। अगर ये चीज़ें आपका पार्टनर देखता है कि आपके पास कोई भी चीज़ रहे या ना रहे, आपके पास पैसा रहे या ना रहे, फिर भी मैं आपको प्यार करूंगा, फिर भी मैं आपको चाहता रहूंगा, तो ऐसा रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा होता है। ऐसे रिलेशनशिप के लिए आप कुछ भी कर सकते हो, टिके रह सकते हो, ऐसा रिलेशनशिप चलता रहता है। और अगर आपका पार्टनर थिंग्स के ऊपर, आपकी चीज़ों के ऊपर फोकस करता है और आपके ऊपर फोकस नहीं करता है, तो यहाँ पर मैं कहूँगा आपको सतर्क हो जाना है। ये दूसरा पॉइंट भी आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं तीसरे पॉइंट के बारे में। तो तीसरा पॉइंट भी बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आपके रिलेशनशिप में ये हो रहा है तो भी आपको यहाँ पर सतर्क हो जाने की ज़रूरत है, अवेयर होने की ज़रूरत है। तो तीसरा पॉइंट है don't care about your feelings. जी हाँ दोस्तों, अगर आप रिलेशनशिप में हैं और आपका पार्टनर, सामने वाला इंसान, उसे आपकी फीलिंग्स की कदर ही नहीं है, तो ऐसे रिलेशनशिप का भी कोई वजूद नहीं होता है। मान लीजिए आप किसी को प्यार करते हो, अपने पार्टनर को प्यार करते हो और आपको उनकी फीलिंग्स की कदर ही नहीं है, उनकी फीलिंग्स की केयर ही नहीं है, तो ऐसे में आप ऐसा नहीं करेंगे तो अंततः एक दिन उनकी फीलिंग्स भी आपके प्रति ख़त्म हो सकती हैं। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पर अवेयर करता हूँ, अगर आप किसी को प्यार करते हो, अपने पार्टनर को प्यार करते हो, तो आपको उनकी फीलिंग्स की कदर भी होनी चाहिए। वो क्या सोचते हैं, वो क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं, इस चीज़ का आपको ख्याल होना चाहिए। और ऐसे ही आपके पार्टनर को जो आपको प्यार करता है, उसे आपकी फीलिंग्स की कदर है, उसे आपकी केयर है तो आपका relationship अच्छा है। और अगर आपका partner don't care about your feelings, आपकी फीलिंग्स की कदर नहीं करता है, तो ऐसे relationship का भी कोई वजूद नहीं होता है। तो इसलिए यहाँ पर मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ, अगर ऐसा हो रहा है आपके relationship में, सामने वाला इंसान जो आपको प्यार करता है उसे आपकी फीलिंग्स की कदर नहीं है, तो धीरे धीरे आपकी फीलिंग्स उसके प्रति भी ख़त्म होती जा रही हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको सिर्फ अवेयर किया है, तीन बातें ऐसी बताई हैं जो अगर आप जज करते हैं अपने relationship में, अपने पार्टनर में। मैंने आपको इन तीन बातों के बिहेव पर यह नहीं बोला है कि आप relationship ख़त्म कर दीजिए, मैंने सिर्फ ये बोला है कि आप अवेयर हो जाइए, सतर्कता थोड़ी बरतिए और अपने relationship को सही करने की कोशिश कीजिए। ऐसे relationship का मायने नहीं होता जो ये चीज़ें होती हैं आपके relationship में। तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। और इन्हें अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो video के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाके आप हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं, तो कॉल फॉर मी एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस video में बस इतना ही, मिलते हैं अगले video में। Thanks for watching, धन्यवाद दोस्तों।